Hi guys, welcome back to another video on Kaptan Jack Gamer YouTube channel. तो दोस्तों प्रेजेंट टाइम में आप लोग देख सकते हैं मैंने अपने इंडियन बाइक ड्राइविंग गेम का जो अपडेट है वो ले लिया है। हमारे गेम का अपडेट आ चुका, तो यार आप लोग फटाफट से अपने गेम को अपडेट कर लो। प्रेजेंट टाइम में आप लोग देख रहे हैं कि मैं अपनी जो न्यू थार आई है उसको ड्राइव कर रहा हूँ, ठीक है। ये हमारी ओल्ड वाली थार नहीं है, क्योंकि ओल्ड वाली थार में इस वाले थार में काफी सारे चेंजेस किए गए। तो दोस्तों मैं अभी आप सभी को बताऊंगा कि चेंजेस क्या क्या किए गए हैं एंड इसका चीट कोड क्या है। साथ में आप सभी को ये भी पता चलेगा कि आप लोग न्यू वाला पुलिस स्टेशन कैसे ले सकते हैं एंड साथ में आप सभी को ये पता चलेगा कि आप लोग गन के वेपन्स को कैसे अपडेट कर सकते हैं, मतलब न्यू वेपन्स कैसे ले सकते हैं। एंड साथ में आप सभी को ये भी पता चलेगा कि आप लोग अपने इंडियन बाइक ड्राइविंग गेम के अंदर एलिफेंट को कैसे ले सकते हैं, एलिफेंट का चीट कोड क्या है। एंड साथ में आप सभी को ये भी पता चलेगा कि हमारे इंडियन बाइक ड्राइविंग गेम के अंदर इस बार कौन सी बाइक आई है। एंड आप सभी को ये भी पता चल जाएगा कि जो हमारे आर जी एस टूल आए हैं उनमें हम लोग क्या क्या ऑन कर सकते हैं, क्या उसमें टीवी हमारी ऑन होगी कि नहीं, तो उसके बारे में भी इंफॉर्मेशन आप सभी को मिल जाएगी। इस वीडियो में ऑल ओवर आपको सारे जितने New update आए हैं वो सारे आप सभी को मिल जाएंगे, वो चाहे हमारे सिंपल कोड हो या फिर आर जी एस टूल के अंदर वाले कोड हो। तो दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये वीडियो एंड तक वॉच करना एंड वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना। गाइस अगर आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो सिंपली वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। उसी के साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर जरूर सेलेक्ट करें ताकि आपसे कोई भी अपडेट मिस ना हो। तो दोस्तों इस वीडियो में आप सभी को पता चल जाएगा कि हमारी थार का चीट कोड क्या है, ये जो हमारा नया वाला पुलिस स्टेशन आया है इसका कोड क्या है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमारे दो एन पी सी रहते हैं, इनको आप लोग मार भी सकते हैं। अंदर आप आओगे तो तीन एन पी सी, काफी सारी चीजें मिल जाती हैं। आपको बताऊं जब से मैंने गेम अपडेट किया मजा आ गया है। एंड मेरे को पता है कि आप में से काफी सारे लोग ऐसे होंगे जिनको गेम का अपडेट नहीं मिला। अब चलिए मैं आप सभी को बताता हूं कि मैंने कहां से अपडेट किया, ये जानने से पहले चलिए बताता हूं कि आप लोग कहां से कर सकते हो। तो दोस्तों देखो हमारे इंडियन बाइक ड्राइविंग गेम को अपडेट करने के टू वे हैं, एक तो गूगल है, एक भैया प्ले स्टोर है। देखो ऑलरेडी मैंने इसके बारे में आप सभी से बात की है, ठीक है। मैंने आप सभी को काफी बार बताया कि आप लोग गूगल से सारे वर्जन डाउनलोड कर सकते हो, प्ले स्टोर से भी सारे वर्जन डाउनलोड कर सकते हो। बट यार आप लोग कहते हो कि सर आप कहना क्या चाहते हो मुझे समझाओ, समझ नहीं आया। तो चलो एक बार इस वीडियो में फिर से बता रहा हूँ। देखो अगर आप लोग हमारे इंडियन बाइक ड्राइविंग गेम के अंदर काफी सारी ऐसी व्हीकल्स हैं जो कि रिमूव कर दी गई हैं, ठीक है, वो पुराने अपडेट में थी बट वो आप सभी को पसंद है। जैसे हमारी बुगाटी काफी अच्छी थी एंड उसके बाद जो हमारी पहले थार थी वो भी काफी ज्यादा ऑसम थी एंड जो हमारी वैगनार ये कार भी काफी अच्छी थी, बट अब जब New update आया तो वो रिमूव कर दी गई। तो दोस्तों मैं ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप लोग प्ले स्टोर पे जाओगे वहां से अपना गेम अपडेट करोगे तो जो आपका गेम है वो केवल लेटेस्ट वर्जन ही होगा, मतलब उसमें कोई पुरानी व्हीकल्स नहीं होंगी। लेकिन अगर आप लोग गूगल पे जाते हो, अगर वहां से अपने गेम को डाउनलोड करते हो तो भाई वहां पर सारे वर्जन रहेंगे। अगर आप लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड करोगे तो जो प्ले स्टोर में लेटेस्ट वर्जन है ना वो गूगल से भी वही होगा। लेकिन गूगल में ये फीचर है कि आप लोग अगर पुराने वर्जन खेलना चाहते हो तो वहां पर अगर सर्च करोगे Indian bike driving game all A P K, तो वहां पर सारी फाइल्स आ जाएंगी। जौन सा भी वर्जन आपको पसंद है वो सिंपली आप लोग डाउनलोड करके खेल सकते हो। लेकिन भाई प्ले स्टोर में ऐसा नहीं है, प्ले स्टोर में सिंपली आपको केवल दो ऑप्शन मिलता है, एक अनइंस्टॉल का मिलता है, एक मिलता है कैंसिल का। अगर आपका गेम पहले से इंस्टॉल है तो सिंपली वहां पर अपडेट का ऑप्शन आता है, ठीक है। तो ये आप लोग कर सकते हो। यही दो मेथड है हमारे गेम को अपडेट करने के, तीसरा कोई मेथड नहीं है। चलिए मैं आप सभी को अब बताता हूं थार का चीट कोड क्या है। तो दोस्तों सबसे पहले हमारे गेम में एक थार अपडेट थी नब्बे नब्बे, ठीक है, जो कि पहले अपडेट थी। उसके बाद नब्बे नब्बे से हमारी मॉडिफाई थार अपडेट की गई। लेकिन अब दोस्तों जो थार है वो पुराने वाली की तरह ही है, लेकिन अगर आप लोग पुरानी वाली थार देखो तो उसके जो पहिए हैं वो पावर स्टीयरिंग के थे, मतलब चारों पहिए में ब्रेक था एंड उसके पीछे एक आपको पहिया देखने को मिलती थी। लेकिन जो अब की थार अपडेट हुई है, जो भी जल्दी में आई है, जिसका मैंने गेम प्ले आप सभी को स्टार्टिंग में दिखाया, उसमें ना तो पीछे व्हीकल्स है, मतलब ना तो पीछे पहिया लगा है, ना इसके चारों पहिए स्टीयरिंग, मतलब फोर क्रॉस फोर है, मतलब पावर स्टीयरिंग चारों पहिए की, लेकिन उन पहिया का मॉडल एंड इन पहिए का मॉडल चेंज है, ठीक है। मैंने आप सभी को गेम प्ले दिखा दिया। अगर आप लोगों ने गेम प्ले ध्यान से न देखा हो तो सिंपली वीडियो जाके दोबारा भी वॉच कर सकते हो। चलिए दोस्तों अब मैं आप सभी को बताता हूँ कि हमारे इंडियन बाइक ड्राइविंग गेम के अंदर जो थार अभी मैंने आप सभी को दिखाई, इसका चीट कोड क्या है। तो दोस्तों इसका भी चीट कोड यहाँ पर नब्बे नब्बे होगा, लेकिन अगर हमारे डेवलपर दोनों थार को यहाँ पर रखेंगे तो इसका चीट कोड चेंज हो सकता है, क्योंकि हमारे गेम में दो स्कॉर्पियो अपडेट है, दो लैम्बोर्गिनी अपडेट है, तो काफी सारी ऐसी कार है जो कि हमारे गेम में पहले से अपडेट है। तो ऐसा नहीं है कि हमारी थार अपडेट की जाएगी, दो थार हो जाएंगी यार, दो कोड हो जाएंगे, क्या दिक्कत है। तो जो नया वाला कोड है वो मेरे हिसाब से नब्बे इक्यानबे हो सकता है, अभी ये कंफर्म नहीं, बट यही होगा, मैं अपने डेवलपर से पूछ लूंगा। अब चलिए बताता हूँ कौन सी बाइक आने वाली है। तो दोस्तों अभी तक हमारे डेवलपर ने कोई भी बाइक के बारे में हमें इन्फॉर्मेशन नहीं दी, लेकिन हाँ मेरे को यहाँ पर सबसे ज्यादा यही चांसेस लगता है कि आपके इंडियन बाइक ड्राइविंग गेम के अंदर एम टी फिफ्टीन बाइक आने के चांसेस सबसे ज्यादा है। अगर आप लोग चाहते कि यार एम टी फिफ्टीन इस बार के अपडेट में आ जाए तो सबको कमेंट करना है कि एम टी फिफ्टीन आनी चाहिए। सो मैं सारे कमेंट्स आप सभी के डेवलपर के पास फॉरवर्ड कर दूंगा। अब चलिए मैं आप सभी को बताता हूं कि हमारे एलिफेंट का चीट कोड क्या है एंड उसके साथ हमारे इंडियन बाइक ड्राइविंग गेम के अंदर टीवी मोड ऑन करने का चीट कोड क्या है, तो ये चीज बताऊंगा। लेकिन चलिए उससे पहले मैं आपको थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि हमारे गेम का अपडेट आया था, उसके बाद हमारे डेवलपर ने यह कहा था कि दस दिन बाद आप सभी को इंडियन बाइक ड्राइविंग गेम का जो अपडेट है वो फिर से देखने को मिलेगा। एंड दोस्तों मैं आपको एक चीज बता दूं कि हमारे टेन डेज कंप्लीट हो चुके हैं, तो आप लोग प्ले स्टोर पे जाओ, वहां पर सर्च करो इंडियन बाइक ड्राइविंग गेम का कहीं अपडेट तो नहीं आ गया है। हालांकि मैंने अपडेट किया। अब चलिए मैं बताता हूं कि आप लोग गेम को अपडेट कैसे करोगे। तो दोस्तों गेम अपडेट करने के टू वे हैं। अब दो वे कौन कौन से है। पहला तो है कि आप लोग गूगल पे जाओ, वहां पर सर्च करो Indian bike driving three D all A P K. Google में क्या होगा, सारी लिस्ट आ जाएगी, मतलब जब से ये गेम हमारा बना है आज तक सारी लिस्ट आ जाएंगी, सारे वर्जन आ जाएंगे। आपको जो डाउनलोड करना है इजिली वो आप डाउनलोड करके प्ले कर सकते हो। जो चीजें हमारे गेम से रिमूव हो चुकी, जो व्हीकल्स रिमूव हो चुकी, उनका अगर पुराना वर्जन आप लोग डाउनलोड करोगे तो वो व्हीकल्स भी आपके गेम में आ जाएंगी। आप समझ रहे हो ना मैं कहना क्या चाहता हूँ। एंड उसके बाद हमारा सेकंड वे है प्ले स्टोर। अब प्ले स्टोर का क्या सीन है, देखो प्ले स्टोर से अगर आप लोग अपना गेम अपडेट करोगे तो वहां पर आपका जो गेम है वो लेटेस्ट वर्जन का डाउनलोड होगा। फिर जो व्हीकल्स रिमूव कर दी गई हैं, जो पहले रिमूव कर दी गई हैं, वो अब नहीं मिलेंगी। तो ये है, अगर प्ले स्टोर से आप लोग डाउनलोड करोगे तो आपको लेटेस्ट वर्जन मिलेगा, लेटेस्ट में जो नई चीजें आती हैं, ठीक है। एंड गूगल पे जाओगे तो वहां पर आपको पुरानी चीजें भी मिलेंगी एंड नई चीजें भी मिलेंगी, जो आपको पसंद सिंपली आप वो वर्जन डाउनलोड करो, खेलो। मेरे हिसाब से जब गेम अपडेट आया था, जब आपको कौन सा वर्जन अच्छा लगा हो, ठीक है, जो भी अच्छा लगा हो, सिंपली पांच छह आप लोग डाउनलोड करके अपने फोन में स्टोर कर लो। जब उसको खेलना हो सिंपली इसे इंस्टॉल करके उसको इंस्टॉल कर लो, फिर उसके बाद इसको अनइंस्टॉल करके उसको इंस्टॉल कर लो, ठीक है। जब आपको लगे नहीं हमें लेटेस्ट वर्जन चाहिए तो सिंपली प्ले स्टोर पर जाके उसे अपडेट कर लो। तो ये तरीका हो गया ना, थोड़ा सा फनी वे था, बट हाँ ये ट्रिक अप्लाई करोगे तो आपको मजा आएगा, आप सारा अपडेट ले पाओगे अपने इंडियन बाइक ड्राइविंग गेम का। चलो अब बात करता हूं कि हमारे इंडियन बाइक ड्राइविंग गेम के अंदर टीवी मोड ऑन करने का कोड क्या है एंड एलिफेंट का चीट कोड क्या है। तो दोस्तों आरजीएस टूल के अंदर आप सभी को काफी सीक्रेट कोड मिल चुके हैं, जैसे कि आप लोग कार शोरूम में कार्स को मंगा सकते हैं, जेट उड़ा सकते हैं, जेट आया है ठीक है, उसको भी उड़ा सकते हैं, अपने कैरेक्टर को टेलीपोर्ट कर सकते हैं, इनविजिबल कर सकते हैं, जितने भी आइकन्स हैं, एंड फोन का कलर चेंज कर सकते हैं, घर का कलर चेंज कर सकते हैं, साथ में कार शोरूम का कलर चेंज कर सकते हैं, भाई बहुत सारा है, ठीक है। एंड उसके बाद सिटी में आप लोग जाओगे तो वहां पर स्टंट करने वाले उनको भी रोल ऑन ऑफ कर सकते हैं। मतलब आरजीएस टूल के अंदर काफी सारे कोड है, ठीक है। अगर आप लोग मेरे प्रीवियस वीडियो वॉच करोगे तो वहां पर आप सभी को सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। एंड टीवी मोड ऑन करने का कोड क्या है वो मैं कल बताऊंगा। आरजीएस टूल के अंदर कोड आया, हमारे डेवलपर ने अपडेट किया, आप सभी को पता अपडेट होता उसके एक दो दिन बाद आप सभी को आरजीएस टूल के अंदर काफी सारे कोड मिल जाते हैं, तो उसके लिए आप सभी को कल का वेट करना पड़ेगा, कल आप सभी को वो कोड पता चल जाएगा, ठीक है। अब बात करता हूं एलिफेंट। तो दोस्तों अब काफी सारे लोग मुझसे ये कह रहे थे कि एलिफेंट नहीं आएगी। यार एलिफेंट क्यों नहीं आएगी? क्योंकि हमारे गेम में डॉग अपडेट है, उससे थोड़ा सा बड़ा जानवर लो तो यहाँ पर घोड़ा अपडेट है, उससे और बड़ा जानवर लो तो हमारे गेम में डायनासोर अपडेट है, एंड उससे बड़ा यार अब मेरे हिसाब से जो हाथी वो डायनासोर से छोटी होगी, नहीं डायनासोर ज्यादा बड़े थे, हाथी छोटी है तो हाथी भी आ जाएगी। अब इसका भी कोड मैं कल बताऊंगा, ठीक है। अभी जितना मेरे को अपडेट मिला था, जितनी नई चीजें आई थी, वो मैंने आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से देने का प्रयास किया। इस वीडियो में ऑल ओवर आपको ये भी पता चल गया कि क्या क्या आने वाला है, एंड साथ में आप लोग ये भी जान गए कि आप अपना गेम अपडेट कैसे करोगे। एंड बात करता हूं कोई क्या बाइक आएगी, तो दोस्तों अभी हमारे डेवलपर ने कोई भी बाइक कंफर्म नहीं किया है। अगर आप लोग यहां पर कमेंट कर दोगे तो यार वो बाइक आ जाएगी। अगर आपको लगता है कि हाँ यार ये बाइक अपडेट हो तो सिंपली आप लोग कमेंट कर दो, वो नेक्स्ट अपडेट में अपडेट हो जाएगी। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं तक थी। ये वीडियो कैसा लगा आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। ये वीडियो पसंद आओ तो वीडियो लाइक करें एंड चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। मिलेंगे इसी तरह के नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।